ओम नमः शिवाय भक्तों, आज मैं आप लोगों को रुद्राभिषेक के विषय में बताने जा रहा हूं कि हमको रुद्राभिषेक क्यों करवाना चाहिए और किस कार्य के लिए किस वस्तु से रुद्राभिषेक किया जाता है और किस शिवलिंग पर रुद्राभिषेक करने से क्या फल प्राप्त होता है। आप लोग बड़े ध्यान से प्रभु का स्मरण करते हुए ओम नमः शिवाय मंत्र का मन में जाप करते हुए आप इन बातों को बड़े ध्यान से सुनें कि किस कार्य के लिए किस वस्तु से अभिषेक करना चाहिए। अगर बरसात नहीं हो रही है तो वर्षा के लिए, वर्षा हेतु किसी भी जल से आप शुद्ध जल जो है स्नान कराएं, अभिषेक करवाएं तो निसंदेह ही वर्षा होगी। अगर आपके साथ बहुत व्याधियां लगी हुई हैं तो आपको कुशा जो होता है, जिससे आप पवित्र होते हैं अपने ऊपर जल छिड़क कर, उस कुशा से मिश्रित करके छान के फिर अभिषेक कराएं तो निसंदेह ही आपकी सभी व्याधियां शांत होंगी। लक्ष्मी आपको प्राप्त करने हेतु जो ईख होती है, ईख के रस से आप अभिषेक कराएं, निसंदेह ही आपको लाभ होगा। अगर आप मोक्ष चाहते हैं संसार बंधन से, हर तरह से बाधाओं से दूर होना, तो आप तीर्थों का जल एकत्रित करके तीर्थों के जल से अभिषेक कराएं। अगर किसी को बुखार बना रहता है, बार बार बुखार होता है, तो उसको ज्वर शांति हेतु शुद्ध गंगा जल से कराना चाहिए अभिषेक, उससे व्याधियां शांत होती हैं। किसी के घर में पशुओं की हानि होती रहती है तो उसको दही से स्नान कराना चाहिए। किसी को धन की इच्छा है तो धन हेतु मधु से उनको अभिषेक कराना चाहिए। पुत्र की कामना हेतु गाय के दूध से अभिषेक कराएं। हमेशा ही देसी गाय अगर हो तो अति उत्तम है। कल्याण हेतु कि मेरा कल्याण हो, मेरे पूरे परिवार का कल्याण हो, तो घृत से अभिषेक कराना चाहिए। प्रमेह या रोग किसी तरह का है उसको ठीक करने के लिए दूध से अभिषेक कराएं। पाप क्षय हेतु मधु से स्नान कराएं और रुद्राभिषेक कराएं। सुंदर वृद्धि हेतु कि हमारी चारों तरफ यश कीर्ति हो, उसके लिए शर्करा मिश्रित दूध से करवाएं। अगर अपने जीवन को आप लंबा करना चाहते हैं कि मेरी आयु ज़्यादा हो, उसके लिए गाय के दूध से अभिषेक कराएं। अगर आपकी बहुत ज़्यादा शत्रुता रहती है, आपके पीछे लोग पड़े रहते हैं, तो आप निसंदेह ही आप सरसों के तेल से अभिषेक कराएं, आपके शत्रुओं में कमी होगी। बाबा आपकी हर मनोकामना सिद्ध करेंगे। पर जो तेल का अभिषेक कराना है वो शनिवार को कराएं, बाकी जो और अभिषेक कराना है वो सोमवार को कराएं, तो ज़रूर ही आप बहुत ज़्यादा फल प्राप्त करेंगे।
अब आपको बताना चाह रहा हूँ कि किस शिवलिंग पर अभिषेक करने से क्या फल प्राप्त होता है। अगर आप चाहते हैं कि आपकी लक्ष्मी स्थिर रहें तो आपको सोने का शिवलिंग होना चाहिए। अगर उस पे करते हैं तो ज़रूर ही बहुत ज़्यादा लाभ होगा। आप चाहते हैं कि चारों तरफ आपकी यश कीर्ति फैले, उसके हेतु आप रांगे के शिवलिंग में अभिषेक कराएं। अगर कुष्ठ रोग या कोई ऐसा असाध्य रोग हो गया है जो ठीक नहीं हो रहा है तो अष्टलोह का लिंग बनवा के उसमें अगर करते हैं तो निसंदेह ही लाभ होगा। सौभाग्य हेतु अगर आप चाहते हैं सौभाग्य बना रहे कोई माताएं तो उनको पारद शिवलिंग की पूजा करके उसमें अभिषेक कराना चाहिए। और सुख राज्य हेतु कि हमको सुख शांति बनी रहे मेरे घर परिवार में, तो चांदी का शिवलिंग होना चाहिए। दीर्घायु की लंबी उम्र के लिए ताम्रलिंग में अभिषेक करना चाहिए, पर कलयुग में ताम्रलिंग में कुछ लोग, कुछ शास्त्रकारों का मानना है कि नहीं करना चाहिए, उससे क्रोध में अधिकता होती है। धन हेतु किसी भी धातु का लिंग में कर सकते हैं। किसी की मृत्यु का योग बता दिया है पंडित जी कि इसका उम्र बहुत कम है, तो मृत्यु के निवारण हेतु मोती के शिवलिंग में अभिषेक कराना चाहिए, उससे उम्र लंबी होती है। और किसी भी कार्य के लिए अगर कोई चीज़ नहीं मिल पाती है तो केवल पाषाण पत्थर के शिवलिंग में अभिषेक किया जा सकता है, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। हर कार्य के लिए पाषाण पत्थर में किया जा सकता है। मातृका भेद तंत्र, पद्म पुराण, लिंग पुराण, लक्षण समुच्चय, मत्स्य सूक्त आदि ग्रंथों में विस्तार से कब क्यों किस कार्य के लिए किस धातु का लिंग होना चाहिए और उसका पूजन करना चाहिए, सब वर्णित है। लिंग के ऊपर पुष्प, गंध, जल चढ़ाना चाहिए। बाकी सब वस्तुएं, सब लोग देखता हूँ हर चीज़ को ऊपर ही रखने की कोशिश करते हैं, ऐसा नहीं करना चाहिए। शेष वस्तुएं सामने सब रख देना चाहिए शिवलिंग के, उसके ऊपर सब चीज़ नहीं रखना चाहिए। उसके ऊपर जल, पुष्प, अक्षत और बेलपत्र ही चढ़ाएं। स्फटिक का अगर शिवलिंग है, रत्न का है, सुवर्ण का है, रजत का है, वाणलिंग, इनमें आवाहन करने की ज़रूरत नहीं है, उसमें टाइम न नष्ट करें। और जो स्थापित शिवलिंग पहले से किसी मंदिर का है वहाँ भी आवाहन करने की कोई ज़रूरत नहीं है, वहाँ पर सीधे आप पूजन कर सकते हैं। अगर शिवलिंग नहीं है तो आप पार्थिव का भी बना सकते हैं, पार्थिव पूजन भी कर सकते हैं। कहीं पर भी पीपल वृक्ष के नीचे कोई बड़ा पवित्र पेड़ है, उसके पेड़ के नीचे की मिट्टी लेकर, या तो गंगा जी की मिट्टी हो, कोई पवित्र नदियाँ हों, उसके अभाव में कहीं पर पवित्र स्थान की चार अंगुल ऊपर की मिट्टी को हटाकर नीचे की मिट्टी को खोदकर उसको गूँथ कर कम से कम बारह ग्राम मिट्टी हो, ज़्यादा और हो सकती है, गूँथ कर उसी से शिवलिंग बनाकर उसमें पूजा की जा सकता है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। शिवलिंग छोटा ही होना चाहिए। अगर घर के अंदर करना चाह रहे हैं तो एक अंगूठे के बराबर या अधिकतम एक बीते के अंदर का ही होना चाहिए। उसके ऊपर एक गोली बनाकर रख देना चाहिए, इसे ब्रज कहते हैं। कुछ लोग मिट्टी की छोटी छोटी ग्यारह पिंडी भी बनाकर शिवलिंग के साथ रखते हैं और कुछ लोग शिवलिंग के दहिने तरफ मिट्टी के गणेश जी तथा बाईं ओर पार्वती जी बना बनाकर रखते हैं और शिवलिंग बनाते समय ओम महेश्वराय नमः कहते रहें। मूर्ति बनाकर पवित्र पात्र में और बिलपत्र के उसके ऊपर रख देना चाहिए, बिलपत्र उसके नीचे भी रख देना चाहिए और फिर उसके बाद भगवान का ध्यान करके उसमें पूजन करें। आपको बहुत ज़्यादा ही फल प्राप्त होगा, आपकी हर मनोकामना पूर्ण होगी। एक चीज़ का ध्यान रखें, जो बिलपत्र चढ़ाते हैं बिल्कुल बिना टूटे कटे फटे होने चाहिए और उससे चंदन से राम राम लिख लें। बिलपत्र को हमेशा ही उल्टा चढ़ाना चाहिए और उसका अग्रभाग अपनी तरफ होना चाहिए। और रुद्राभिषेक करते टाइम अपने मन को बिल्कुल शांत रखें और ओम नमः शिवाय मन से जपते रहें। निसंदेह ही आप जिस कार्य के लिए करेंगे, विश्वास मानिए प्रभु की कृपा से आपका हर कार्य, हर बाधा दूर होगी। ज़्यादा बड़ा वीडियो न हो इसलिए बस इतने। प्रभु आपका कल्याण करें। ओम नमः शिवाय। जय शिव शंकर। कल्याण हो।